भूहुँ आप सब आसा करते हूं कि आ चल दशाड कर लेते आज का ब्लॉग तो प्रेंड आज में के साथ एक अनौर कली कुड़त्या कि वीडियो सेर करूँगी कॉटिंग और स्टिचिन भी साड़ी से बनाएंगे मैं कॉटन साड़ी से आज बनाऊंगे अनौर कर लेकुड अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो प्लीज मेरे सेनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब कर देना और पास में जो बेला कने उससे भी प्रेस कर देना तो अगले वीडियो का नुट्री प्रेशन आपको मिल जाएगा तो फ्रेंद यहां पर में यह जो कटन चाड़ी तो यह कटन चाड़ी जो कॉलर कम नेजना बहुत पसंद है और इसका जो नीची का बोड़ने ना वह भी बहुत आच्छा लगता है तो अनार के लिए मैं अच्छा लगेगा नीचे में वह बोड़ना जाएगा तो चली उसका कटिंग कर लेते तो पहले जो आंसल का पड़ बेरेशन निकालेंगा और जो पर बाड़ी का लिया थैना उसको कॉम कट कर लेंगे टॉपड़ के लिए ऐहां पर जो घ्र बनाएंगे तो उसको क्या करेंगे इसतरह से होड एफोड कर लेंगे दिखिए और डूब कर करेंगे तो यहां पर दिखिए इट वाग आजएगा اہ经 तो भूल्ट करेंगे तो यहां पर 16 बहाँ आ जाएगा है और इसाम इस तरह क्या है तो यहां पर 16 पाट आंगे पूल हीजा तो इसका क्या करंगे हम लंभ़ाइ में कट न 걸ेंगे तो जाया करेंगे जो इसका कूट्षा का लंऑ इस तरह से फोल्ड को इस तरह से मोड़ेंगे तो इसका मीडल पाट आजाएगा उसके मार कर लेंगे और यहां पर जो कली कट करेंगे उसका हम क्या करेंगे हमारा जो वेस्ट है उसका वेस्ट जितना है उसमें को रशाट करेंगे तो हमएken तो उसमें पर 25 to 16 से 10 करेंगे तो हुआ करेंगे हो टू हैructures तो हमРИ तो इस तरह से हमें उसमें क्रॉस लाइन किजन इंगे पर बॉरोर को कोट नहीं करेंगे बोडोर के उप़र से तु इन्च जो धियाए मारक से करो सब्सक्रा करके निकाल तो इस तरह से उसे हम कॉट कर लेंगे तो दिखिए प्रेंड यहां पर हमारा सुला कोलिया जो है रेडी हो गया है अब हम टॉप पाट को कटिंग करेंगे तो जाले यहां पर मैंने लाइनिंग ले लिया यह कलर मेंच नहीं हो रहा है लेकिन बाहर के तरफ नहीं दिख रहा है तो इससे में ले लूँगे क्योंकि जो लाइनिंग है न मेरे पास था तो चलिए उससे हम इस तरह से फोर फोल्ड कर लेंगे पहले फिर उसके हम क्या करेंगे टॉप अट के में फोर्टिन लोगी तो यहां पर मैंने वान इंच प्लास करूंगी तो यहां पर फिप्टीन आ जाएगा तो उससे हम उसको मार कर लेंगे कि हुआ है है हुआ हुआ पर मैं में भूट लेंगे तो इसलियzen लेह कुए तो इसलिए मैंहे पर सेवन पॉैंट हाप लोंगी और आरमोल के लिए मिहां पर सिवन इंच मेमार करूंगी इस отпर से लाइन कीरेंगे अब अब क्या करेंगे जेशच के भूर पार्ट लूजीन के लिए उस्ते मार कर लोगे यहां कर मैंने वेस्ट मेज़िए भूर कंप लौे सूल फो आट ilूज पट्रो चले और विज मैं मार कर देंगे उसके लिए वाट फारह करूंगीं सब्सक्राइब करता सब्सक्राइब फ्सक्राइब बोटनेक की सेब दे दूंगी तो दिखे यहां पर मैंने टॉप आट की मार्किंग कर लिया है अब उसमें कट कर लोंगी कि इस तरह से हम टॉप आट को कटिंग कर लेंगे अब चलिए यहां पर में फेबरिक के उपर लाइनिंग रख कर कट कर लोंगी अब हम बाजू की कटिंग करेंगे इसलिए हां पर कपड़े को में फोरफट कर लोंगी और जो आर्मोल जितना है ना में मेजरमेंट कर लिया है आपर मेरा पुरा जो आर्मोल है ना टेन इंचे तो उससे क्या करूंगी इस तरह से मार्क कर लोंगी और यहां पर जो लंबाई लेंगे और उसमें मार करके टू इंच लोगी उसे खोल कर अब यह हाप इंच का में से ब्राइट कर दोंगे तो चलिए अब जो इछे की जो लाइनिंग है ना उसी के कटिंग कल लोंगी तो यहां पर मेरे पर एक लाइनिंग था तो इसमें यहां पर मैना टेन आया है तो उसे मार कर लोंगे और निचे का जो घेर है ना में फेब्रीक से 3 इंच कम करके लें लोंगे मानेस करके इस तरह से हम साइड से क्रोस लाइन खिच लेंगे और वान इंच का सेफ देकर इस तरह से कट कर लेंगे कि यह देखे हमारा कटिंग हो गया है तो चलिए उपर का जो जाइन पाठे उससे कट कर लेते हैं कि हमारा लाइनिंग भी हो गया है चलिए दिखते तो दिखे यह जो कली है ना उसे इस तरह से फोल करके हम सिलाई करेंगे एक एक करके बटाती हूँ कैसे ना है तो यह आं पर में इस तरह से रखूंगे करके को अंधर के गश्साइब करेंगे एक एक करके दिखे इस तरह से जिस साइब में इस इतना कट किया है नीचे के तरफ और वान इक हएक करो पर में पर मैंने एट वाट जुडूंगी बीच में एक को स्नुडूंगी देखें यहां पर मैंने सारे कल्य को जोड दिया है यहां पर इस तरह से हम लाइनिंग को अटच कर लेंगे देखेंगे भीप health में मैं एक एक झिar सभ्लाट चोड़ दिया जायन नहीं किया है स्था इस तरह से मं दोनं साइट लाइननिंग को जायन कर लेंगे फेले । क्या हाँ दॉनियनก को जै़ीं कर दूंगी में फेबरे की उपर दिखें दोने लाइनिंग मैंने जायन कर अब चलिए हम टॉप पाट के सिलाई कर लेंगे तो पाट के सिधे साइट जो कप्टे के सिधे साइट के उपर हम लाइनिंग को रख देंगे इस तरह से अब गॉले में शिलाई करेंगे पहले इसका जो इस्ट्रा पेबरिक है ना उसे काट करेंगे और उसे हम अब इस तरह से पलट लेंगे तो उससे हम क्या होता है ना गले में एमिंग देने की जरुरत नहीं पड़ती तो उसमें उपर हम एक सिलाई इस तरह से लगा लेंगे शिलाई लगा लेंगे अब अर्स लाइन कर लेंगे इस तरह से शिलाई कर लेंगे हैं और साइट के जो पचेवी कप्ड़े उससे भी कट कर लेंगे अब हम हैं को शिलाए करेंगे बाजू को चले वाजू को इस तरह से रखे में आप थोड़ा सा फील दिया है बीच में तो देखे इस तरह से तीन दिन फील दे दिया है मैंने हम जो सेव दिया है नहां पिंच का उससे हम फ्रॉंट के पाट में ही रखेंगे तो चले आब अब आम जू नीचे के पाट को जोन्त कर लेंगे इस तरह से दुनों साइट दुनों पाट को जैंत कर लेंगे आपर मैंने पिटिंग के जो मेजर्मेंट लिया है टू इंच सबसे उसको में लाइन खिस दोंगी पहले तर से मिंआ लगा लेंगे क् से इससी इलाय लगा एंगे शसे तर से मंदेट में यह अजाना है इस तरह से ख्रास करें और में पीब्रिक को हिए सीला है पहले है है तिए मेन फिब्र को फेले शिल लेंगे उसका हम डबल कर लेंगे हम साइड में एक शिलाई में देदूंगी अ जैड हो गया अब हम क्या करेंगे जो दोना से चिलने के बाद यहां पर मैं क्या करूंगी जो लाइनिंग एना नीचे का से इसतरा से न एंविंगगों कि ओ कि स्टाय लूंगों अ अगशे कि उपने श्यूं में बाएं में को सुपाइब दो क्रेंग मिशाझ सब्ली प्रुद से दो करके जबर बताना वीडियो आचे लेगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना बाई प्रेंट्स